महपत का भूपू बजाने आई आपकामिंग कॉमेडी फिल्म बलविंदर सिंग फेमस हो गया की पूरी टीन इस फिल्म से अक्टिंग में अपनी खिसमत आजमानी जा रहे हैं सिंगर्स मिका सिंग और शान इस मुवी में खास बात है कि मुझे शरीफ दिखाया गया है मुवी में और शान को ओवर समार दिखाया गया और मैंने स्क्रिप्स बिकली पड़ी मैंने सरु शान भाई को फोन कर रहे हैं कि आप सु पिचर कर रहे हैं शान ने बोलाई यस तो शान ने इसलिए पिचर करी कि मैं कर रहा हूं और मैंने इसलिभी और आज तक दुनों को कहनी नहीं मालूम पिचर कहनी है The best part is that आजे चल तेरी मेरी बैट लगी अरे छोटे मुसे करता है क्यों बाते बड़ी जली ना देख तेरी फिर से चली अब तेखले ना होगी यही भाभी तेरी मेरी शादी मेरी तोले फेकुंगा होगे वेरे तो तम खेचंगा आउंदे के रेगाना चकर चला वह अपलत का भूंपूर बजने लगा मीका जोके अपने मस्त मौला अंदास के लिए जाने जाते है इस इवेंट में भी काफी मस्ती के मूर में नजर आए और वैसे शान बहुत ची अक्टिंग करते हैं इस्पेशल इपनी वाइफ के सामने एक शॉट था जहां पे डास करते हैं चिनी परकास ने बोला के शान आपको लड़की को उठा कर डास करना है तो बोलता हाँ ठीक है फिर पॉज लेकी ना साइड पर गया जानो वो चिनी परकास कह रहा के वो लड़की को उठाना ऐसे वैसे यहां इस फिल्म का म्यूजिक लाँच होना था चीव गेस्ट बिग बी के हाथ हो जो अपनी पंक्चुालिटी के लिए जाने जाते हैं लेकिन इस इवेंट पर बिग बी थोड़ा देर से आये और ज्यादा वक्त जाया ना करते हुए बिग बी ने म्यूजिक लाँच की फॉर्मालिटी पूरी की और एक क्विक विश देकर चलते बने अभी तक तो गाने की महफिल जमा करती थी मीका जी के आवाज से अब फिल्मों में भी देखने का अफसर मिलेगा तो एक और कॉम्पोटिशन खड़ा हो गया हमारे सामें लेकिन हद तो तब हो कई जब इस इवेंट की दूसरी गेस्ट सनी लिओनी ने इवेंट खत्म होने के बाद एंट्री ली और शायद ये बात सनी के क्लोस फ्रेंट मीका को भी काफी खराब लगी होगी ओल इन ओल वैसे तो ये इवेंट स्टार स्टार्ड़ था लेकिन हमारे स्टार्स की लेड लतीफी ने इस इवेंट का सारा मज़ा खराब कर दिया वी होप की थेयर्टर्स में फिल्म देख कर ओडियूंस का मज़ा खराब ना हो हेर्स विशिंग यू ओल दे बेस्ट